सुपर स्टार सिंगर 3 को दर्शकों द्वारा खुब पसंद किया जा रहा है शो में आए हुए छोटी छोटी बच्चे बहुत ही कमाल के सिंगर है सभी बच्चों ने अपनी सिंगिंग से सब का दिल जीत लिया है शो में नेहा ककर जज की रूप में नजर आ रही है इस हफते शो में नेहा ककर का बर्दे सेलिब्रेट किया गया नेहा के बर्दे की खास मौकी पर उन्हें म्यूजिकल चिब्यूट दिया गया साथी शो में नेहा की फैमली ने शिर्कत की नेहा के पती रोहन प्रीत, भाई टोनी और बहन सोनु ककर के साथ उनकी मा भी नजर आई सबोंने मिलकर नेहा का बर्थडे सेलिब्रेट किया इसके साथी शो की सभी बच्चों ने नेहा के लिए गिफ्ट भी खरीदे सबी सिंगर्स ने अपनी सिंगिंग से नेहा को खुब जुमाया महिशो में नेहा इमोशनल होती नजर आई असखास मौके पर पवंदीप की भुकंप लेजल ने अपनी सिंगिंग से नेहा को इंप्रेस कर दिया मंच पर लेजल नेहा की तरह बाल और उनकी तरह आउटफिट पहन कर मंच पढ़ाती है लेजल ने मंच पर मिले हो तुम हमको सौंग आती है लेजल ठीक उसी तरह नजर आती है जैसे इस सौंग में नेहा दिखी थी लेजल की इस performance पर नेहा बेहत खुश होती है आपको बता दे कि नेहा कई बार कह चुकी है कि लेजल उनकी xerox है इस बार लेजल ने ये प्रूप भी कर दिया है नेहा की अंदाश में लेजल पफोर्म करती दिखी लेजल की पफोर्मेंस पर सभी कैप्टन्स भी उनकी खूब तारीफ करते हैं वही नेहा ककर उन्हें गले सी लगा लेती है एस स्पेसल एपिसोड में पीहू और अबीरभा अपनी सिंगिंग से समा बान देते हैं दोनों नेहा ककर के लिए गिफ्ट्स लाते हैं जिसे देख कर नेहा बेहत खुश हो जाती हैं वही मंच पर दोनों बच्चे काला चश्मा सौंग पर पफोर्म करते दिखाई देते हैं दोनों की पफोर्मेंस पर नेहा कक कर खुशी से जूम उठती हैं साथी नेहा कहती हैं कि आप दोनों ने मेरे बद्दे को बहुत ही खास बना दिया। इसके साथी नेहा दोनों सिंगर को गले से लगा लेती है। वहीं पिहु और अबिरभव की सौंग पर सभी कैप्टेंस भी जूमने लगते हैं। दोनों सिंगर अपने जुगल बंदी से मा हॉल बना देते हैं आपको बता दे सुपरस्टार सिंगत्री में पवंदीप और अरुनिता की लव स्टोरी को बखुबी दिखा जा रहा है आई हुए गस्ट से लेकर शो की जज तक सभी उन्हें टीज करते हैं वहीं सलमान अली भी अरुनिता कांजिलाल को हमेशा छेड़ते नजर आते हैं अरुनिता कांजिलाल कई बर उनक पर गुस्सा भी दिखा चुकी है नेहा ककर भी दोनों के खोब मजे लेती हैं वहीं इन सवालों और बातों पर अरुनिता और पवंदीप सिफ मुस्कुराते नजर आते हैं वैसे आप इस एपिसोड के लिए कितने बेकरार हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं और देखते रहें मियो वर्फ को